हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल UP Pathshala पर। आज हम डिस्कस करेंगे ज्योग्राफी के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि आपकी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें, ठीक है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबा दें। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो को चालू करते हैं, ठीक है। चलिए आज की क्लास का पहला क्वेश्चन है, दो अक्षांश रेखाओं की दूरी होती है, ये आपको बताना है। तो दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी कितनी होती है? वो होती है 111 किलोमीटर। कितनी होती है? 111 किलोमीटर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कहा जाता है। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को हम क्या कहते हैं? उत्तरी मतलब ऊपर वाली, ठीक है। उत्तरी अक्षांश को हम क्या कहते हैं? कर्क रेखा कहते हैं। क्या कहते हैं? कर्क रेखा, ठीक है। साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को क्या कहा जाता है? दक्षिणी अक्षांश को हम क्या बोलते हैं? मतलब नीचे वाली, नीचे वाली को हम क्या बोलते हैं? मकर रेखा, ठीक है। देखो इसको याद रखने की ट्रिक मैं बता देता हूं, मैं कैसे याद रखता हूं इसको। मकर, मकर कहाँ रहता है? मकर मतलब मगरमच्छ, मगरमच्छ कहाँ रहता है? नीचे समुद्र में, ठीक है। तो साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी जो होगी मतलब नीचे वाली जो होगी वो मकर रेखा होगी सिंपल, और उत्तरी जो होगी वो होगी हमारी कर्क रेखा, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होते हैं। पृथ्वी पर दिन और रात बराबर कब होते हैं? वो कहाँ पर होते हैं? विषुवत रेखा पर। कहाँ पर होते हैं? विषुवत रेखा पर होते हैं, ठीक है। ये बात आपको पता चल गई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, पृथ्वी पर दिन रात होते हैं, किसके कारण होते हैं दिन रात? घूर्णन गति के कारण। किसके होते हैं? घूर्णन गति के कारण होते हैं दिन रात, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है, दो देशांतर रेखाओं के बीच की समय का अंतर होता है। जो दे, देशांतर होती हैं ग्लोब में हमारी दो तरह की काल्पनिक रेखाएं होती हैं, एक तो अक्षांश रेखाएं होती हैं और एक होती हैं हमारी देशांतर रेखाएं। अक्षांश रेखाएं मतलब लेटीट्यूड, लेटीट्यूड मतलब लेटी हुई, लेटी हुई मतलब जो पश्चिम से पूर्व की तरफ जाती हैं वो हमारी क्या होती हैं, वो अक्षांश रेखाएं होती हैं, और जो हमारी उत्तर से दक्षिण की तरफ खींची जाती हैं वो हमारी क्या होती हैं, देशांतर रेखाएं होती हैं। तो हमसे पूछा गया है कि दो देशांतर रेखाओं के बीच का समय का अंतर होता है, कितना होता है? वो होता है चार मिनट। कितना होता है? चार मिनट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका, जीरो डिग्री देशांतर रेखा ग्रीनविच टाइम स्थित है। जीरो डिग्री देशांतर रेखा ग्रीनविच जो है वो कहाँ है आपके? इंग्लैंड में। कहाँ स्थित है? इंग्लैंड में स्थित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, पृथ्वी की आंतरिक संरचना बनी हुई है। पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना है वो कई परतों में बनी हुई है, ठीक है। तो उसमें जो हमारी परतें हैं वो किस किस की बनी हुई हैं? देखो सियाल, सीमा और नीफे, ठीक है। सियाल, सीमा और नीफे, इनकी बनी हुई है हमारी परतें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, पृथ्वी की ऊपरी परत बनी है। ऊपरी परत को हम क्या बोलते हैं?
सियाल बोलते हैं। ऊपरी परत को हम क्या बोलते हैं? सियाल बोलते हैं। तो सियाल का मतलब होता है सी मतलब सिलिका और L means L means aluminium, ठीक है। तो सियाल से आपको ध्यान रखना है कि सिलिका, सियाल जो बना है सिलिका और एल्यूमिनियम को जोड़ के बना है, ठीक है। तो पृथ्वी की ऊपरी परत जो है वो क्या है? सियाल है, और किस किस से बनी है? सिलिका और एल्यूमिनियम से बनी हुई है, ठीक है। चलिए आपको पता चल गया होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, बेसाल चट्टान के टूटने पर बनती है। बेसाल चट्टान के टूटने पर बनती है, क्या बनती है? काली मिट्टी, ठीक है। तो काली मिट्टी किससे बनती है? बेसाल चट्टान के टूटने पर बनती है, ये आपको पता होगा, ठीक है। चलिए आई थिंक आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है आपका, बी आकार की घाटी का निर्माण होता है। बी आकार की घाटी का निर्माण कहाँ होता है? नदी द्वारा। कहाँ होता है? नदी द्वारा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, पृथ्वी के धरातल पर सर्वाधिक पाया जाता है। पृथ्वी के धरातल पर सर्वाधिक क्या पाया जाता है? ऑक्सीजन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? ऑक्सीजन पाया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशांत महासागर का चौराहा कहा जाता है। प्रशांत महा महासागर का चौराहा किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है हवाई द्वीप को। किसको कहा जाता है? हवाई द्वीप को, ठीक है। चलिए, न्यू मूर द्वीप कहाँ स्थित है? ये आपको बताना। न्यू मूर द्वीप कहाँ स्थित है ये आपको बताना। बंगाल की खाड़ी में। कहाँ स्थित है? बंगाल की खाड़ी में। चलिए आज की क्लास का लास्ट और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आसवान बांध किस नदी पर है? आसवान बांध किस नदी पर है? ये है आपका नील नदी पर, ध्यान रखना। कहाँ पर है? नील नदी पर, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। आई थिंक आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। चलिए मिलता हूं इसी उत्साह और उमंग के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।